लॉक्डाउन में शेहरों में फसे प्रवासी मजदूरों की मदद कर रहे सोनुसूत की हर तरफ तारीफ हो रही है उनकी नेक पहल को सेलेब्स, राजनेता और जनता का समर्थन मिला वही सोनुसूत को लेकर इंदनो पार्टिया, राजनीतिक रोटियां भी सेक रही दैसल हाली में शिवसेना के मुकपत्र सामना में संजर राउत ने जिस तरह सोनुसूत की आलोचना की उस पर काफी बवालपा संजर राउत ने सोनुसूत के प्रवासियों की मदद करने को राजनीति से प्रेरिद बताया था वही अब संजर राउत के इस बयान पर सोनु सूद का रियाक्शन सामने आया है सोनु सूद ने एक लीडिंग वेबसाइल्ट से खास बातचीत में कहा कि मैं किसी की खातिर कुछ भी नहीं कर रहा हूं मैं बस प्रवासियों के लिए कुछ करना चाहता था संजर राउत अच्छे इंसान है और मैं उनकी काफी इज़त करता हूं ये उनका विचार है वे बड़ी शक्सियत है मुझे उमीद है कि समय सच बताएगा और वे इसे महसूस करेंगे उधव और आदित्य ठाकरे के साथ मीटिंग अच्छी रही थी मुझे लगता है जो भी हो रहा है वो उधव और आदित्य ठाकरे की मदद की वजह से हो पाया वे मेरे दोस्त हैं असलम शेख ने काफी मदद की उनके बिना प्रवासियों की मदद नहीं हो सकती थी सबसे जरूरी यह है कि लोग घर पहुँच रहे हैं मेरा बस यही इरादा है जब तक लोग मदद मागेंगे मैं मदद करता रहूँगा वई राजनीती में आने के सवाल पर सोनु ने कहा मेरा राजनीती में आने का कोई इरादा नहीं है मैं बतौर आक्टर अपने काम को इंजॉय कर रहा हूँ अभी मेरे पास करने के लिए बहुत कुछ है, बत और आक्टर मैं बहुत बिजी हूँ, मेरी कई बड़ी फिल्में पाइपलाइन में है, मैं फिल्में करना चाहता हूँ, मैं किसी को कुछ कहने से नहीं रोक सकता, यहां लोग तन्त है, मेरा राजनीती में कोई इंट्रेस्ट नहीं है, बिल्कुल भी नहीं, मतादे के हाली में संजराउत ने सोनुसूद पर निशाना साथते हुए कहा था कि सोनु बीजेपी के कहने पर मजदूरों को घर भेजने में जुटे, यह उनका पॉलिटिकल मूव है, वे बीजेपी के इशारे पर यह सब कर रहे हैं, संजर सोनुसूद को बीजेपी की कठ पुतली बता गया था, वही सोनुसूद के बयान से साफ लग रहा है कि उनके इरादों पर चाहे कोई भी सवाल उठाए, बावजूद इसके वो लोगों की मदद करना बंद नहीं करेंगे, सोनुसूद 18-18 घंटे काम कर रहे हैं ताकि हर प् झाल